करनाल के सुपरमॉल में कभी लड़ाई तो कभी लूट तो कभी स्पास सेंटर में गंदे काम की शिकायत पुलिस को मिलती रहती है लेकिन अब जो शिकायत पुलिस को मिली है उसमें लूट और मारपिट की बात सामने आई है दरसल एक यूवक जो मुल रूप से इंदरी का रहने वाला है और पीछले कुछ सालों से यूरोप गया हुआ था वो शाम को अपने दोस्तों के साथ मौल में गुमने आया था तब ही वहाँ पर कुछ लड़के उसका नाम पता और उसके गले में डाली हुई चैन के बारे में पूचते हैं उसके बाद उसको सपास सेंटर में ले जाते हैं वहाँ पर एक लड़की और एक लड़का पहले से मौजूद थे दोनों ने गेट बंद करके उसके साथ मारबट शुरू कर दी फिर उसके बाद यूवक के पर्स में रखा कैश और सोने की चैन चीन कर ले गए वहीं मामले की सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची पुलिस ने मामला दज कर जान शुरू कर दी है वीडियो डेस्क अमरुजाला.ड़कॉम अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें